व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग। आज हम देखेंगे व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग से संबंधित मिथ्या धारणाएँ, यानी misconceptions related to application of equations in real life. अभी तक हमने समीकरण बनाना और अपनी दैनिक ज़िंदगी में उसका प्रयोग करना सीखा और उनको उदाहरणों की मदद से समझा। आइए समीकरण से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं पर नज़र डालें। हम अक्सर किसी भी समीकरण को देखकर दाईं ओर यानी आरएचएस को बाईं ओर यानी एलएचएस का उत्तर मान लेते हैं, जबकि एक समीकरण एलएचएस और आरएचएस के बीच संबंध बनाती है। दिए गए समीकरण को ध्यान से देखिए। 2x जमा उन्नीस बराबर पच्चीस। दिए गए विकल्पों में से कौन सा सही है? चलिए देखते हैं इसमें से कौन सा विकल्प सही है। एक समीकरण को हम प्रश्न और उत्तर में भाग नहीं कर सकते, अर्थात पहला विकल्प गलत है। दूसरा विकल्प, हमने यह भी जाना कि समान चिन्ह के बाईं ओर होता है एलएचएस और दाईं ओर होता है आरएचएस, लेकिन इस विकल्प में 2x जमा उन्नीस को आरएचएस बताया हुआ है और 25 को एलएचएस, अर्थात दूसरा विकल्प गलत है। तीसरा विकल्प, जैसा कि हमने दूसरे विकल्प को समझते हुए पढ़ा कि समान चिन्ह के बाईं ओर होता है एलएचएस और दाईं ओर होता है आरएचएस। इस समीकरण में 2x जमा उन्नीस बाईं ओर है, यानी एलएचएस है, और 25 दाईं ओर है, यानी आरएचएस है, अर्थात तीसरा विकल्प सही है। चौथा विकल्प, चूँकि हमें पता चल गया है कि तीसरा विकल्प सही है, इसका अर्थ है कि चौथा विकल्प गलत है। समीकरण में पदों का स्थानपन्न करते समय बच्चे अक्सर भाग और गुणा के संचालन में गलती करते हैं। आइए एक उदाहरण देखें। विजय की उम्र उसके पिताजी की उम्र की आधी से सात साल कम है। अगर विजय की उम्र चौदह है तो क्या आप बता सकते हैं कि उसके पिताजी की उम्र कितनी होगी? क्या आप इस स्थिति को एक समीकरण के रूप में दर्शा सकते हैं? मान लीजिए कि विजय के पिताजी की उम्र है ए वर्ष, तो हमारा समीकरण होगा विजय के पिताजी की उम्र बटा दो घटा सात बराबर विजय की उम्र, यानी ए बटा दो घटा सात बराबर चौदह।
विजय के पिताजी की उम्र का पता लगाने के लिए हमें इस समीकरण को हल करना होगा। इसमें हमें LHS में सिर्फ ए का पद चाहिए, इसलिए हम घटा सात को RHS में स्थानापन्न यानी ट्रांसपोज करेंगे, जो RHS में चौदह के साथ जमा हो जाएगा, जिससे हमें मिलेगा ए बटा दो बराबर इक्कीस। इस समीकरण को हल करने के लिए हमें LHS में सिर्फ ए चाहिए। अभी LHS में दो ए को भाग कर रहा है। कई बार बच्चे समीकरण हल करते समय RHS को दो से भाग कर देते हैं, जिससे उन्हें मिलता है ए बराबर इक्कीस बटा दो, जो कि गलत है। अगर LHS में दो ए को भाग कर रहा है तो ए का मान ज्ञात करने के लिए RHS में वह 21 से गुना हो जाएगा, यानी ए बराबर 21 गुना दो। ए बराबर बयालीस। हमारा उत्तर है बयालीस। अतः विजय के पिताजी की उम्र बयालीस होगी। आज हमने देखी व्यावहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग से संबंधित मिथ्या धारणाएं। आशा है आपको यह पाठ अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।